अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आए हैं। बहुत ईजी रेसिपी है Chicken Bread Pockets की, तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा। तो चले चलते हैं हम इनके स्टेप वन की तरफ। तमाम स्टेप को आपने अच्छे से फॉलो करना है। तो चले चलते हैं पहले इनके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। तो ये है इनके तमाम इंग्रेडिएंट्स। चिकन हमने ढाई सौ ग्राम ले लिया था और इस तरह क्यूब्स में इनकी कटिंग कर ली थी। तो हमने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून मायोनीज़ ले ली थी और दो से तीन अदद हमने लहसुन के जवे ले लिए थे और उनको चॉप कर लिया था।
हाफ़ टेबल स्पून हमने कुटी हुई मिर्चें ले ली थी और हाफ़ टेबल स्पून हमने काली मिर्चें ले ली थी। एक टेबल स्पून हमने टिक्का मसाला ले लिया था और हाफ़ टेबल स्पून ही हमने नमक ले लिया था।
यहाँ पे हमने एक पैन ले लिया था, two tablespoon cooking oil add कर लिया था। अब हम इसके अंदर लहसुन डाल लेते हैं चॉप किया हुआ और इसको अच्छे से एक से दो मिनट के लिए सौटे कर लेते हैं, ठीक है। जैसे इसकी खुशबू आएगी तो हम इसके अंदर चिकन ऐड कर लेंगे। यहाँ पे लहसुन जो है वो सौटे हो गया था, तो अब हम इसके अंदर चिकन ऐड कर लेते हैं और चिकन को हमने तब तक इसके अंदर फ्राई करना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, ठीक है। अच्छे से तकरीबन हमने इसको दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया था और तब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक हमने फ्राई कर लिया था।
जी, अब हमारे चिकन का कलर जो है वो चेंज हो चुका है और ये वाइट हो गया सारा। अब हमने इसमें सारे मसाले डाल देते हैं, जो मसाले अभी हमने आपको बताए थे। मसाले डाल के हमने अच्छी तरीके से चिकन में इसको फ्राई कर लेना है।
तो रमज़ान था, हमने मसाले ज़्यादा नहीं किए थे, तो इसलिए आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मसाले ऐड कर लेना। अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसेस खाना पसंद करते हैं तो आप लोग फिर भी ज़्यादा कर लीजिएगा।
यहाँ हमारा चिकन में मसाले मिक्स हो गए हैं। तो अब हमने चिकन को गलाने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये थोड़ा सा पानी डाल के तो हम इसको ढक के तकरीबन पाँच मिनट के लिए पका लेंगे ताकि चिकन गल जाए।
ठीक है, तो अब साथ ही साथ जो है हम इसकी एक सॉस तैयार कर लेते हैं। सॉस इसमें बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने टू टेबल स्पून के बराबर मायोनीज़ ले ली थी और अब हम इसके अंदर केचप ऐड कर लेते हैं। केचप हमने चिली गार्लिक ऐड कर ली थी। अगर आप लोगों के पास टोमेटो केचप है तो आप लोग इसके अंदर चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेते हैं और इसका कलर चेंज होने तक, यहाँ पर हमारा इसका कलर जो है चेंज हो गया है और हमारी सॉस जो है वो तैयार हो गई है।
हम ये दो पीस ले लेते हैं और इसको हम यहाँ इसे हम अच्छी तरह से बेल लेते हैं।
अब हमने दो ब्रेड के पीस लेने हैं और इसको हमने
अच्छे से जो है हमने इसको बेल लेना है ताकि ये जो है एक दूसरे के साथ अच्छे से चिपक जाए और सॉफ्ट हो जाए। और तब तक हमने इसको अच्छे से बेलना है जब तक ये एक दूसरे के साथ अच्छे से चिपक ना जाए, क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे तो ये ना हो कि वो खुल जाए फ्राई होने के टाइम।
तो अब हमने इसको अच्छे से बेल लिया और ये आप देखें आपके सामने बिल्कुल फ्लैट हो गया। अब हमने एक बोतल का ढक्कन ले लिया क्योंकि हमारे पास कटर नहीं है तो आप किसी भी बोतल का ढक्कन ले सकते हैं। तो इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं था, तो हमें थोड़ी सी छुरी की मदद से इसको अलहदा करना पड़ा।
हाँ नीट, हाँ बिल्कुल नीटनेस के लिए जो है हमें हमने छुरी का इस्तेमाल कर लिया था क्योंकि ये बहुत शार्प नहीं था, इसलिए हमने छुरी का इस्तेमाल किया था। एक हमने बना लिया है, बाकी हम खुद बना लेंगे क्योंकि वीडियो पे बहुत बड़ी हो जाती है।
अब ये देखें हमारा जो चिकन है वो अच्छी तरीके से गल चुका है। इसे आप चेक कर लें इसकी बोटियों को, और इस ये एक हमने टी स्पून जो है इसमें सोया सॉस डाल दिया है और इसको मिक्स कर लिया अच्छी तरीके से। तो और इसके अच्छी तरह जब ये मिक्स हो जाएगा तो आपने फिर दो टेबल स्पून इसमें मायोनीज़ के डालने हैं। चूल्हा बंद कर देना है इस टाइम हमने और ये मायोनीज़ जो है इसमें चिकन अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेनी है।
ठीक है, मायोनीज़ जैसे ही इसके अंदर मिक्स हो जाएगी तो हमारा जो ये मटेरियल है वो तैयार हो गया है। हम इसको किसी भी बाउल के अंदर साइड पे निकाल के रख लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा भी हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने अंडा फेंट लिया था और जो ब्रेड्स के हमारे साइड जो थे वो रिमूव हो गए थे, उनके हमने क्रम्स बना लिए थे। ठीक है, कोई भी चीज़ ज़ाया ना हो इसलिए हमने उसके क्रम्स बना लिए थे। और बाकी जो ये हमारे गोल गोल शेप्स बन गई थी, सबसे पहले हमने इसको अंडे के अंदर डिप कर लेना है और फिर जो हमने ब्रेड क्रम्स बना लिए थे हमने उसके अंदर डिप कर लेना है। अच्छे से इनकी हमने कोटिंग कर लेनी है दोनों साइड से।
खूब अच्छी तरीके से आप इसकी कोटिंग कर लें ताकि इस पर अच्छी तरीके से क्रम्स लग जाएं और वो जो जब क्रम्स लग जाएंगे तो ये उतनी अच्छी क्रिस्पी बनेंगे। ये अच्छी तरीके से दोनों साइडें दबा दबा के आपने जो ब्रेड क्रम्स हैं वो अच्छी तरीके से लगा लें।
हम्म, यहाँ पर जो है हमारा एक जो है वो तैयार हो गया है, बाकी भी हम आपको तैयार करके दिखा देते हैं। तो इसी तरह के हमने जो है वो पांच तैयार कर लिए हैं। साथ ही जो है मैंने एक पैन में ऑयल जो है वो गर्म होने के लिए रख दिया था लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब जो है हम इसको इसके अंदर डाल लेते हैं।
अब हम एक एक करके हम इसमें गर्म ऑयल में ये ब्रेड डालेंगे और इसमें हम तकरीबन चार डाल लेंगे क्योंकि इसमें इतनी गुंजाइश है फ्राई पान में। चार डालने के बाद हम इसको एक एक साइड से पहले गोल्डन ब्राउन करेंगे, ये बहुत जल्दी गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे
और आप साथ साथ ये भी नोटिस करना कि ये जो है वो फूलने शुरू हो जाएंगे। जैसे ये फूलने शुरू हो जाएंगे तो इसका मतलब है कि हमारे जो है वो अच्छे से बन भी रहे हैं और उनका फूलना जो है वो बहुत ज़रूरी है,
क्योंकि ये फूलेंगे तो फिर हम इसमें मसाला डालेंगे।
साथ ही साथ जो है हम इसको अच्छा से इसको निचोड़ भी लेंगे, इसका ऑयल भी जो है वो अच्छे से निकल जाए, बहुत ऑयली नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है हमारी ब्रेड्स जो है वो तैयार हो गई है, बहुत ही ज़बरदस्त सी फूल भी गई थी। तो अब जो है हम आपको इसका क्रिप्स दिखाते हैं। बहुत ही मज़ेदार सा जो था इसका क्रिप्स बन गया था। तो अब हम इनकी कटिंग कर लेते हैं।
इसको हम दरमियान से कटिंग करके दो हिस्सों में तकसीम कर लेंगे ताकि इसकी जो हमारे अंदर की पॉकेट्स है वो बन जाए जिसमें हमने इसकी फिलिंग करनी है। ये देखें ये बहुत अच्छी फूली हुई है और आप देख भी सकते हैं, ये देखें ये कितनी अच्छी फूल के अलहदा अलहदा भी हो गए हैं।
तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इसके अंदर जो है सबसे पहले सॉस लगा लेते हैं। सॉस को हमने अच्छे से जो है साइड्स पे लगा देना है इसकी। ठीक है, सॉस हमारी जो हमने बनाई थी वही सॉस हम इसके अंदर लगा रहे हैं। अच्छे से हमने सॉस को इनकी साइड्स पे लगा देना है। फिर अब जो है हमने इसके अंदर जो है सलाद के पत्ते रखने हैं। सलाद के पत्तों से जो है हमारी लुक जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त सी आएगी। तो अब हम इसको इसके अंदर रख लेते हैं।
आपने अपने पॉकेट के हिसाब से छोटे छोटे सलाद के पत्ते एक साइड पे सिर्फ रखने हैं और दूसरी साइड पे हमने जो चिकन का मटेरियल बनाया है वो हमने इसकी अंदर डाल देना है। जितनी हमें ज़रूरत होगी, जितनी हमारे इसके अंदर जगह होगी, हम इसे दबा के अच्छी तरीके से इसमें चिकन डाल देंगे।
हम्म, मज़ेदार सी वैसे हमारी पॉकेट्स तैयार हो रही हैं यहाँ पे। तो अब हम इसके अंदर यही मटेरियल इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। जैसे अम्मी ने बताया कि बहुत ज़्यादा चिकन ना फिल कर लेना, ये ना हो कि ये बाहर निकलना शुरू हो जाए। और ये जो सॉस ऊपर डालने वाला है ना, ये ऑप्शनल है, आपकी अपनी मर्ज़ी। अगर आप लोग बहुत सॉस पसंद करते हैं तो आप लोग डाल सकते हैं, वरना कोई मसला नहीं, आप लोगों ने नीचे तो डाली है। तो यहाँ पर जो है हमारे मज़ेदार से Chicken Bread Pockets तैयार हो गए हैं। उम्मीद है आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप लोग हमारी वीडियोस देखते तो हैं लेकिन आप लोग लाइक नहीं करते। तो फिर इंशाल्लाह मुलाकात होती है एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।